Hello to everyone, आज मैं इन दोनों का रिव्यू करने वाला हूँ। एक है bentodent का एक्टिव charcoal और एक है bentodent का मैक्स कार्डिमोम। ये इलायची फ्लेवर और ये activated charcoal. तो मैं ये वाला मैंने ढाई मंथ से मैं रेगुलर यूज़ कर रहा हूँ मैक्स वाला, और ये लगभग ख़त्म हो गया है। इसमें अगर आप देखेंगे तो ये देखिए पूरा एकदम लगभग ख़त्म हो चुका है, बस बस थोड़ा सा एकदम बचा हुआ है। और अगर इसी जो है उसमें मैं अगर ये charcoal वाले की बात करूं तो ये मेरा अभी न्यू आया है। मैंने एक इसको ख़त्म कर दिया पूरा और ये कि मैंने नया मंगवाया है दूसरा। तो अगर मैं इन दोनों की बात करूं तो दोनों ही bentodent कंपनी के हैं और दोनों ही नेचुरल हैं, प्योर नेचुरल। पर बस फ़र्क ये है, ये charcoal है और ये इलायची फ्लेवर है। और अगर मैं जो है आ, आपके लिए कौन सा अच्छा होगा या हम लोग के लिए कौन सा अच्छा होगा, अगर मैं देखूं, अगर मेरे हिसाब से तो मुझे ये पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा charcoal वाला, क्योंकि ये थोड़ा हमारे टीथ को भी थोड़ा सा वाइट करता है और काफ़ी हद तक जो है सेटिस्फाई कर देता है कि हाँ मैंने आज ब्रश किया है। और इसी अगर कंपेयर में मैं इसको मैक्स वाले को अगर कंपेयर करूं, इसको मैं यूज़ करता हूं, ऐसा लगता ही कि नहीं मैंने सुबह सुबह आज ब्रश भी किया है। इसी वजह से अगर मैं इन दोनों की बात करूं, मेरा जो सजेशन है तो मैं कहूँगा कि activated charcoal ही आप लें और ये काफ़ी अच्छा है, क्योंकि मैंने भी इसको एक पूरा ख़त्म कर दिया, ये मैंने दूसरा प्रोडक्ट मंगाया है। तो अगर इन दोनों में अगर कंपेयर किया जाए तो मुझे ये पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा और मेरे इससे टीथ भी काफ़ी ज़्यादा वाइट हुए और काफ़ी मुझे सेटिस्फाई ये toothpaste लगा और मुझे काफ़ी अच्छा महसूस होता है इसको ब्रश करने के बाद। तो I hope आप लोग को ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो चलते हैं, गुड बाय।